राधे राधे दोस्तों दोस्तों कार्तिक पूर्णिमा पर इस बार चंद्र ग्रहण लगने जा रहा है। यह चंद्र ग्रहण 8 नवंबर को लगेगा। यह एक पूर्ण चंद्र ग्रहण होगा। भारत में ये ग्रहण शाम पाँच बजकर बत्तीस मिनट पर शुरू होगा और शाम छह बजकर अठारह मिनट पर समाप्त होगा। यह ग्रहण भारत में दिखाई देगा, इसलिए इसके सूतक भी भारत में मान्य होंगे। इस ग्रहण के सूतक 8 नवंबर की सुबह नौ बजकर इक्कीस मिनट पर शुरू हो जाएँगे, जो कि ग्रहण के साथ ही शाम छह बजकर अठारह मिनट पर समाप्त होंगे। यह एक पूर्ण चंद्र ग्रहण होगा जो कि पूरे भारत में दिखाई देगा।
ग्रहण के सूतक शुरू होने से पहले ही मंदिर के पट बंद कर दिए जाते हैं। ग्रहण और सूतक काल के दौरान देव दर्शन, देव मूर्ति का स्पर्श करना और उनका पूजन करना वर्जित माना जाता है। दोस्तों, ग्रहण का मानव जीवन पर गहरा असर पड़ता है, किसी पर सकारात्मक तो किसी पर नकारात्मक। शास्त्रों में ग्रहण काल को बहुत ही महत्वपूर्ण बताया गया है। ग्रहण काल के दौरान वातावरण में नकारात्मक ऊर्जा बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। शास्त्रों में बताया गया है कि ग्रहण काल के दौरान जो भी पूजा, जप, तप उपाय किए जाते हैं वह 10 लाख गुना फलदायी होते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको ग्रहण काल के दौरान करने वाला एक बहुत ही आसान और असरकारक उपाय बताने जा रहे हैं। इस उपाय को करने से न केवल आप ग्रहण के दुष्प्रभाव से बच पाएंगे, इसके साथ ही आपको धन की देवी मां लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होगी और धन संबंधी सभी समस्याएं दूर हो जाएंगी। इस उपाय को करने के लिए आप एक रुपए का, दो रुपए का या पांच रुपए का एक सिक्का लें। इस सिक्के को पानी से अच्छी तरह से धोकर साफ कर लें। अब इस सिक्के को लेकर आप तुलसी जी के पौधे के पास जाएं। अब इस सिक्के को आप तुलसी जी की मिट्टी में दबा दें। दोस्तों, ध्यान रखें, ऐसा करते समय आप तुलसी जी को स्पर्श ना करें। अगर तुलसी जी नीचे तक है और आप अगर मिट्टी में सिक्का दबाएंगे और आपका हाथ तुलसी जी से छुल सकता है तो आप सिक्के को मिट्टी में ना दबाकर तुलसी जी के नीचे रख आएं। सिक्का रखने के बाद आप अपने घर पर आकर भगवान विष्णु जी के महामंत्र ओम नमो भगवते वासुदेवाय का 108 बार जाप करें। इसके बाद आप भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी जी को मन ही मन प्रणाम करें और उनसे अपनी सभी समस्या दूर करने की प्रार्थना करें। अब ग्रहण समाप्त होने के पश्चात आप वस्त्र सहित स्नान करें। इसके बाद स्वच्छ वस्त्र धारण करें और अपने ऊपर गंगा जल का छिड़काव करें। फिर आप तुलसी जी के पास जाएं और तुलसी जी के पास से इस सिक्के को उठा लें। इसके बाद इस सिक्के को आप अपने सिर पर सात बार बारें, यानी कि सात बार इस सिक्के को आप अपने सिर पर क्लॉकवाइज घुमाएं। सिक्के को घुमाने के पश्चात आप दक्षिण दिशा की तरफ कमर करके खड़े हो जाएं और इस सिक्के को अपने सिर पर से पीछे की तरफ फेंक दें।
सिक्का पीछे फेंकने के बाद आप पीछे मुड़कर ना देखें और सीधे अपने घर आ जाएँ। क्योंकि ग्रहण रविवार के दिन समाप्त होगा, इसलिए आप सिक्का उठाते समय भी तुलसी जी का स्पर्श ना करें। ग्रहण के दिन इस उपाय को करने से यह बहुत ही जल्दी सिद्ध हो जाता है और अपना असर दिखाता है। इस उपाय को करने से ग्रहण के दुष्प्रभाव तो दूर होंगे ही, साथ ही धन संबंधी समस्याएँ भी दूर हो जाएँगी। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। Please like, share and subscribe. Thanks for watching. Radhe Radhe.